Hi friends, welcome back to my channel. स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, अगर आप भी चाहते हैं इस तरीके के doormat, गलीचे, पायदान वगैरह बनाना तो बने रहे मेरी वीडियो में। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। तो देखिए, इस तरीके के जो carpet होते हैं ना हैंडमेड, तो बहुत ही अच्छे तरीके से ये काम करते हैं, काफ़ी ज़्यादा मजबूत होते हैं और बिल्कुल हंड्रेड परसेंट वॉशेबल होते हैं और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हम इन्हें बना लेते हैं जीरो बजट में, क्योंकि पुराने कपड़े से ही हम इसे बना के तैयार करेंगे और पुराने कपड़े तो हम सभी के पास ही होते हैं जिन्हें हम बेकार समझ के फेंक देते हैं। तो वही पुराने कपड़ों से आज हम सुंदर सा doormat बनाएंगे। और देखिए, मैंने इस तरीके का जो doormat है वो बनाया हुआ है और कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है। बिल्कुल गद्दीदार गुदगुदा doormat हमारा बना हुआ है और शेप आप अपने अकॉर्डिंग किसी भी शेप में इसे बना सकते हैं। मैंने देखिए इस तरीके की शेप इसमें बनाई हुई है और इसको बनाना भी बहुत ज़्यादा ईजी है। बिल्कुल इजी मेथड से मैं इसको बनाना आपको बताऊंगी। ना ही इसमें आपको ज़्यादा मेहनत लगेगी और ना ही आपका इसमें कोई भी पैसा लगता है। बिल्कुल फ्री में ही आप इसे बना लेते हैं और कम समय में और कम सामान में ही, सिर्फ पुराने कपड़ों से ही हम इसे बनाएंगे। तो चलिए फिर शुरू करते हैं बनाना। मैंने ले लिया यहाँ पे एप्रन। ये मेरा पुराना एप्रन है जो कि बिल्कुल ख़राब हो गया था। अब देखिए, मैंने जो इसकी लंबाई ली है twenty six by twenty three inch की मैंने इसकी लंबाई ली है। देखिए इस तरीके से लंबाई आप, लंबाई और चौड़ाई ना आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। Twenty six by twenty three का मैंने ये कटिंग कर लूंगी मैं इसे। देखिए मैं इसे नाप ले रही हूँ और इस, इसको मैं यहाँ से आ, काट के निकाल दूंगी। जो इसका एक्स्ट्रा पार्ट है ये भी मैंने घर पे ही बनाया हुआ था जो एप्रन है। और इसी तरीके से देखिए ये मैंने निकाल दिया। अब ऊपर से मैंने 26 वाली साइड से इस तरीके से फोल्ड किया हुआ है और ऊपर से चार इंच लेके ये काट दिया है, लेकिन इसका शेप अभी बिल्कुल भी ठीक नहीं आया है। देखिए तो अब इसकी जो चार इंच जहाँ से लिया हुआ था वहीं से नीचे से नीचे से की साइड से छः इंच ऊपर को रखूंगी मैं और वहीं से गोलाई ही गोलाई में मैं इसे इस तरीके से मार्किंग कर ले रही हूँ और यहीं से जहाँ से मैंने इसे मार्क किया हुआ है वहीं से मैं इसकी कटिंग कर लूंगी। तो देखिए इस तरीके से मैं इसे काट ले रही हूँ। तो देखिए इसमें ना दो हैं, एक इसमें अंदर से लाइनिंग सी लगी हुई थी और एक दूसरा जो है बाहर का कपड़ा है, मतलब फोम फोम सीट टाइप की इसमें कुछ है। आप इसमें कुछ पुराना कपड़ा वगैरह लगा सकते हैं। ये मैंने कटन का पुराना कपड़ा लिया है और इसे मैं अंदर की साइड से इसमें लगाऊंगी। ये देखिए इस तरीके से। अब दोनों सीधी साइड हमें एक साइड रखनी है और इस तरीके से उल्टी साइड दोनों एक साइड रखनी है। बाहर की साइड मेरी दोनों उल्टी साइड है और ये दोनों को हमें इस तरीके से स्टिच करना है। सारे में हम इसे स्टिच कर देंगे और तीन इंच के करीब हम इसमें इतना सा गैप छोड़ेंगे ताकि हम इसे सीधा कर पाएं। तो चलिए हम इसे कर लेते हैं, फटाफट से स्टिच कर लेते हैं। पूरे में जो हमने गोलाई ली हुई है इसकी, उसमें हमें इसे पूरे में स्टिच।
कर लेना है। तो देखिए इस तरीके से मैंने स्टिच कर लिया और तीन इंच के करीब गैप छोड़ा हुआ है। अब हमें छोटे छोटे से नोचिस लगाने हैं ताकि जब हम इसको पलटेंगे ना तो ये बिल्कुल सफ़ाई के साथ इसमें पलट जाए और बिल्कुल भी इसमें झोल ना आए। अब देखिए इस तरीके से मैंने नोचिस लगा लिया और जो हमने गैप छोड़ा हुआ था वहाँ से मैंने इसे पलट लिया है। देखिए इस तरीके से। अब जो उल्टी साइड है वो सारी अंदर की तरफ़ चली गई हैं। अब इस तरीके से देखिए इसमें सीधी वाली साइड भी जो है हमारी है, वहाँ पे भी हमें इसमें चारों साइड से इस तरीके से सिलाई लगानी, लगा लेनी है। सिंपल से इसे अच्छे से खोलते हुए हमें कपड़े को पूरे चारों तरफ़ हम इसमें सिलाई लगेंगे, लगाएँगे, उसके बाद ही हम इसमें काम शुरू करेंगे। फ्रेंड्स, आप जो है ना, मैंने जो शेप दिया हुआ है तो आप शेप अपने अकॉर्डिंग दे सकते हैं किसी भी तरीके के। अगर आपको हार्ट शेप बनाना है या फिर स्क्वायर में बनाना है या फिर रेक्टेंगल बनाना है तो आप किसी भी तरीके से बना सकते हैं अपने हिसाब से। अब देखिए, ये जो गोलाई वाला हिस्सा है, यहाँ से मैं बिल्कुल नीचे से इस तरीके से नीचे से हमें कम लेना है और ऊपर वाली साइड से हमें गोलाई वाले से ज़्यादा लेना है। तो ऊपर वाली साइड से मैं देखिए एक एक इंच के गैप में मैं इसे ले रही हूँ। तो देखिए पूरे में नीचे से लेके ऊपर तक एक एक इंच के गैप में मैं इस तरीके से निशान लगाऊँगी। अब मैं आपको दिखाती हूँ पूरी मार्किंग करके। तो रफली मैं इस तरीके से मार्किंग कर ले रही हूँ। देखिए इस तरीके से ऊपर वाली साइड से मैं अब यहाँ पे सारे में मार्किंग करूँगी और नीचे बस मैंने चार से पाँच लाइन ही मैंने मार्क की हुई हैं। तो देखिए इस तरीके से पूरे में मार्किंग कर लिए। रफली मैंने मार्किंग की हुई है थोड़े से आइडिया के लिए। तो देखिए इस तरीके से आप मार्किंग कर लीजिए और उसके बाद देखिए मैंने लिया है एक मफलर था मेरे पास पुराना। ये मेरी बेटी का यूनिफॉर्म का था और बिल्कुल भी बेकार हो गया था। तो देखिए इस तरीके से हमें बिल्कुल पतले पतले इसके पीस करने देखिए बिल्कुल पतली पतली मैंने स्ट्रिप्स काटी है। आपको मोटी स्ट्रिप्स बिल्कुल भी नहीं काटनी है क्योंकि ये ऊन का है और क्योंकि अगर हम ज़्यादा मोटा काटेंगे ना तो ये मोटा हो जाएगा, बहुत ज़्यादा सिलाई में नहीं आएगा। तो देखिए मैं कितनी बिल्कुल पतली पतली सी हाफ़ इंच के करीब में इसमें स्ट्रिप्स काट रही हूँ। तो देखिए इस तरीके से मैंने पूरे में मैं इसे काट लूँगी फ्रेंड्स और उसके बाद ना हमें इसे खींचना है। जो भी हम कटिंग करेंगे ना, जो स्ट्रिप्स हम कट कर रहे हैं तो इन्हें हमें बिल्कुल अच्छे से खींच लेना है। आप ना क्या कर सकते हैं, आप किसी की हेल्प भी इसमें ले सकते हैं। इसमें जैसे देखिए इसको किसी को दे दीजिए खींचने के लिए तो अच्छे से हमें इसे बिल्कुल स्ट्रेच करना है ये तो कि ये खींच के बिल्कुल देखिए किस तरीके से ये मुड़ जा रहे हैं और एक डोरी टाइप में ये बन जा रहे हैं। अगर आपके पास कोई भी शॉल हो, मफलर हो, स्वेटर हो पुराना तो आप ले सकते हैं। मैंने देखिए दूसरा वाला मफलर लिया है जो कि बिल्कुल रोए आ गए और बहुत पुराना मफलर है ये भी। तो देखिए इस तरीके से हमको यहाँ से स्टार्ट करना है, जो लाइंस हमने खींची हुई है ना। अब देखिए मैं लगा कैसे रही हूँ, ये डोरी को हमें ना ही काटना है, कुछ भी नहीं करना है। तो देखिए इस तरीके से फोल्ड करते जाना है इधर और उधर, दोनों साइड हम इसे देखिए इस तरीके से फोल्ड करेंगे। तो देखिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ। ये देखिए इस तरीके से आपको इसमें फोल्ड करते जाना इधर उधर दोनों साइड, और हमारा एक यहाँ पे डिजाइन क्रिएट होता जाएगा। बहुत ही प्यारा लगता है ये वाला जो डिजाइन है, इसमें ना आपको बिल्कुल भी मेहनत नहीं होती। इससे पहले मैंने जो doormat आपको शेयर किए हुए हैं तो उसमें कटिंग करने में थोड़ा सा टाइम लग रहा था, तो इसलिए ये वाला जो doormat है ना, इसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता फ्रेंड्स। देखिए इस तरीके से आपको बिल्कुल भी इस तरीके से करते जाने, फोल्ड करते जाने और मोड़ते जाने, देखिए इस तरीके से, और सिलाई करती जानी है और इस तरीके से मोड़ते जाने। अब आपका ना बस काम इतना ही है इसमें, आपको इसके बाद इसमें कुछ भी कटिंग करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि बेस हम पहले ही बना चुके हैं और बेस जो है ना हमारा पहले ही मजबूत बन गया है और ना ही हमें उसमें पाइपिंग लगानी है, कुछ भी नहीं करना है। तो देखिए आपको इस तरीके से लगाते जाने हैं, रखते जानी है, फोल्ड करते जाने हैं और इस तरीके से इसमें सीधी सीधी सिलाइयां लगाती जानी है और सुंदर सा आपका doormat बन जाता है बिना मेहनत के। देखिए बिल्कुल ये देखिए जैसे हम साड़ी में पल्ले बनाते हैं ना, चुन्नट डालते हैं आगे से, उसी तरीके से आपको इस तरीके से फोल्ड करना है। और ज्यादा देखिए मैं आपको दिखाती हूँ मैं किस तरीके से इसमें चुन्नट डाल ली हूँ और बहुत ही इजी होता है इस तरीके से डालना और बहुत ही मजबूत doormat, आपको मार्केट में ऐसा doormat ढूंढने से भी नहीं मिलेगा। कलर आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, कलरफुल बना सकते हैं या कोई भी सिंगल कलर का भी आप बना सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से अंगुली और अंगूठे के बीच में मैं इसे रख रही हूँ और बस ऐसे जैसे प्लेट बनाते हैं ना हम साड़ी की, बस उसी तरीके से हमें इसे बनाते जाना है और सिलते जाना है। बहुत ही ईजी तरीके से आपका doormat बन जाता है। और देखिए फ्रेंड्स इसमें ना एक बात ये हुई कि मेरे साथ जो है ना इसमें रेड कलर मेरे पास बहुत कम पड़ गया था, क्योंकि जो मफलर था ना वो मैं पहले ही उसका कुछ और बना चुकी थी, तो वो कपड़ा मेरे पास कम था। यहाँ से मैंने रेड वाला जो थोड़ी से ही दो लाइंस मैंने रेड वाली लगाई हुई है, उसके बाद मैंने ब्लैक वाला मफलर कट किया था और उसमें ब्लैक वाला भी कम पड़ गया था, क्योंकि जो doormat का साइज है ना मेरा काफी ज्यादा बड़ा था। और इसमें दूसरा क्या है ना कि जो फोल्ड कर रही थी तो उसमें काफी ज्यादा इसमें कपड़ा यूज हो रहा था, मतलब जो भी आप कपड़ा लेते हैं, चाहे मफलर हो, शॉल हो, स्वेटर वगैरह जो भी हो, तो ट्राउजर वगैरह होते हैं ना, वो सब आप ले सकते हैं। टी शर्ट, ट्राउजर कुछ भी आपके पास है जो कपड़ा इस तरीके से स्ट्रेच होता है, वो वाला कपड़ा आप ले सकते हैं। फ्रेंड्स देखिए इस तरीके से यहाँ पे ये मेरा कंप्लीट हो गया है। अब देखिए यहाँ से आगे भी हमें पूरा यही करना है और जो एक्स्ट्रा जहाँ से खत्म हो रहा था ना धागा, वो वाले आपको साइड से कटिंग कर लेनी। अब देखिए यहाँ पे मैंने ब्लैक वाला लगा लिया है और ब्लैक वाला भी देखिए इस तरीके से मैंने लगाया है। और यहाँ से अब हमें फिर से मैंने देखिए लाइंस खींचे, क्योंकि वो लाइन सारी मिट गई थी और जो बीच बीच में ही अब हमें नीचे नहीं सिलना, अब यहीं से ही जो मैंने लाइंस खींची हुई ना, यहीं से ही मैं ब्लैक वाला लगाना शुरू करूंगी। इतने में जितना भी मेरा ब्लैक वाला चलेगा और जितना अगर ब्लैक खत्म हो जाएगा तो अगेन मैं दूसरा कपड़ा यहाँ से स्टार्ट कर दूंगी। तो इसमें सबसे बड़ी बात क्या है ना कि जो हमारे पुराने कपड़े हैं ना वो हमारे यहाँ पे यूज हो जाते हैं, क्योंकि मेरा जो सबसे मेन मोटो है ना तो वो, वो पुराने कपड़ों को यूज करने का है। ओल्ड क्लोथ्स हमारे जो होते हैं काफी अच्छे तरीके से इसमें यूज हो जाते हैं और बहुत सुंदर सुंदर carpet, doormat पायदान, आप गलीचे वगैरह कुछ भी बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये ना, ये मेरी गाड़ी का कवर था, जो अंदर सीट के कवर होते हैं ना, वो था। और ये ना काफ़ी ज़्यादा अच्छा था, स्ट्रेच हो रहा था काफ़ी, लेकिन इसका यहाँ पे एक ड्रॉबैक था कि इसका जो रोए रोए से निकल रहे थे, आपको ब्लैक कलर में दिख रहा होगा कि ये इसमें से ना कटिंग करने पे ये निकल रहे थे। तो अब मैं इसे आगे नहीं लगाऊँगी, क्योंकि अगर मैं इसे लगाऊँगी ना तो फिर बहुत ज़्यादा ये निकल रहा था, तो ये मुझे नहीं पसंद आया। लेकिन डिजाइन इसका बहुत सुंदर बना था, लेकिन वही है कि इसमें से रोए से निकल रहे थे। लेकिन जो मैंने ब्लैक और रेड वाला कट किया हुआ है उसमें से बिल्कुल भी कुछ भी नहीं निकल रहा था। अब देखिए मैंने मेरा एक पुराना कुर्ता है, ये काफ़ी टाइम पुराना कुर्ता है मेरा, तो ये भी मैंने यहाँ पे कटिंग किया है और अब मैं इसे एक पीस मैंने इसके बराबर का ले लिया है। तो यहाँ पे मैं इसे स्टिच कर दूंगी। जो हमारे ब्लैक वाली लाइंस दिख रही है ना आपको, उसके नीचे ही मैं देखिए अच्छे तरीके से इसे फिक्स कर ले रही हूँ ताकि ये बाहर ना दिखे। अब देखिए यहाँ पे मैंने ये अच्छे से फिक्स कर लिया है, इसके बराबर का ही कटिंग किया हुआ है और अब मैं इसको एक साइड से लगाना यहाँ पे शुरू करूंगी और पूरे में जितने में हमारा गैप है उतने में हम इसे पूरा अच्छे से लगा लेंगे, जो हमारा मैंने ग्रे वाला कपड़ा यहाँ पे कट किया हुआ है। तो फ्रेंड्स देखिए बहुत सुंदर ये बनके तैयार हो रहा है और एक बार आप इसको जरूर ट्राई कीजिएगा। एक बार आप बना लेंगे ना तो सालों साल की आपकी झंझट खत्म हो जाएगी डोरमेट पायदान वगैरह मार्केट से लाने की, क्योंकि इतना मजबूत बना हुआ है और ये बहुत ही ज़्यादा प्यारा लग रहा था जो इसका डिजाइन था। अब देखिए एक्स्ट्रा पार्ट मैंने यहाँ पे काट दिया है। अब देखिए यहाँ से मैं एक लाइन इसमें और लगाऊंगी, जो हमने ग्रे कलर का जो मैंने अपने कुर्ते का कपड़ा लगाया हुआ है ना, वो थोड़ा थोड़ा सा दिख रहा था, लेकिन उसे हमें बिल्कुल भी नहीं दिखाना है। सफाई से बिल्कुल अच्छे से काम करेंगे ताकि मार्केट स्टाइल डोरमेट हम घर पे ही बना पाएं। तो देखिए इस तरीके से यहाँ से मैं एक लाइन और यहाँ पे व्हाइट की लगा दूंगी ताकि जो ग्रे कलर है ना बिल्कुल भी यहाँ से वो नहीं दिखेगा, पूरा कंप्लीट दिखेगा, अच्छा दिखेगा। और देखिए इस तरीके से तो पूरी व्हाइट वाली लाइंस भी मैं यहाँ पे लगा लेती हूँ। उसके बाद बताती हूँ कि आगे हमें इसमें क्या करना है। लेकिन जो ये व्हाइट्स वाला मैंने लगाया हुआ था ना, बहुत ही ज़्यादा प्यारा लग रहा था, बस इसका यही इसी वजह से मैं इसे नहीं लगा रही हूँ। आगे भी देखिए मैं इसी तरीके से इसमें पूरे में डिजाइन बनाऊंगी यही वाला, लेकिन डिजाइन अब मैं जो मैंने ग्रे कलर का कपड़ा लगाया हुआ है उससे बनाने वाली हूँ आगे ये, क्योंकि कुर्ता था मेरा और काफ़ी ज़्यादा इसमें स्पेस था, बहुत ज़्यादा इसमें आ, मैंने इसके लेयर्स जो कट किए थे ना स्टेप्स इसकी, तो बहुत सारा इसमें से निकल गया था। तो देखिए इस तरीके से मैं इसे पूरे में ही अब इसे लगा दूंगी। यहाँ से मैं इसे स्टार्ट करूंगी लगाना। और देखिए पूरे में इसमें जो नीचे डिजाइन दिख रहा है ना आपको, तो बीच बीच में इसमें नीचे की साइड से कुर्ते में डिजाइन था और जो बाजू है बाजू में भी डिजाइन था। तो मैं पूरे डिजाइन समेत ही इसे कट कर लिया है। और सबसे अच्छी इसकी बात है इसमें से बिल्कुल भी रोए से नहीं निकल रहे थे, क्योंकि कट करने में जो कपड़े से रोए निकलते हैं ना तो आप उसका यूज मत कीजिएगा, क्योंकि जब आप डोरमेट को बिछाएंगे तो वो पैरों में लगेंगे या फिर अंदर भी वो उसके गिरे गिरेंगे तो बिल्कुल डस्ट होगी तो अच्छा नहीं लगेगा। तो देखिए जो मैंने रेड ब्लैक लगाया हुआ है और जो ग्रे लगा रही हूँ इससे बिल्कुल भी नहीं निकला है, लेकिन व्हाइट वाले से मेरे भी रोए निकल रहे हैं, इसलिए मैंने इसे वहीं पे ही खत्म कर दिया, मैं उसे आगे नहीं लगा रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स अब मैं उसे किसी और चीज़ में यूज़ कर लूँगी। अब देखिए यहाँ पे ये जो मैंने ग्रे वाला डोरी भी कट की हुई है ना, बिल्कुल पतली डोरी कट की हुई है और इस तरीके से इसे खींचना है हमें, बिल्कुल अच्छे से खींचना है ताकि ये बिल्कुल पतली डोरी बन जाए खींच के, और काफ़ी इससे जो होगी ना डोरी लंबी भी हो जाएगी। जब हम इसे खींचते हैं तो उसके बाद डोरी खींच के जो होती है ना लंबी हो जाती है। अब देखिए यहाँ से मैंने ये ये वाली जो रो है वो कंप्लीट कर दी है। तो ऐसे ही हमें सारी रो पूरी लगा लेनी है इसी तरीके से, जैसे मैंने ग्रे वाली लगाई थी एक, वैसे ही मैंने सारी लगा ली है। अब जो बीच बीच में डिज़ाइन था ना वो देखिए आपको दिख रहा होगा, और जो भी आपको एक्स्ट्रा पार्ट दिखता है ना ऊपर उठा हुआ, जहाँ से क्योंकि कपड़ा खत्म हो जा रहा था वहाँ पे वो थोड़ा सा एक्स्ट्रा हो जा रहा था, उसे काट लीजिए। अब देखिए कितना सुंदर सा हमारा doormat बन गया फ्रेंड्स, कितना प्यारा लग रहा है और काफी ज्यादा मजबूत है। और नीचे वाली साइड से आप यहाँ पे एक सिलाई लगा दीजिए पूरे में, आपको कोई पाइपिंग नहीं लगानी है, बस सीधे सीधे से सिलाई लगानी है। ये देखिए इस तरीके से आपका जो doormat है वो बिल्कुल बन के तैयार है और कितना प्यारा लग रहा है, कितना मजबूत है। दोनों साइड से, पीछे की साइड से भी ये बिल्कुल स्लिप नहीं होगा क्योंकि कर्टन वाला कपड़ा हमने इसमें लगाया हुआ है। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए, अपने नियर और डियर में शेयर जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.